क्या है असली वजह कि सल्मान खान विकी और केट्रीना की रूमर्ड वेडिंग अटेंड नहीं कर पाएंगे? क्या वो अपनी दबैंक टोर की वजह से अपसंट होंगे? या फिर बात कुछ और ही है? सल्मान खान और उनके परिवार को रिपोर्टेड ली बहुत पहले ही विक कैट की शादी का इंविटेशन मिला लेकिन इट लुक्स लाइक सल्मान इस शादी को अटेंड नहीं कर पाएंगे? विक कैट की रूमर्ट शादी रिपोर्टेड ली 9th December को है और सल्मान की दबैंक रिलोड़ेट टोर 10th December से रियाद में शुरू हो रही है सल्मान इस टोर पे कई और सलेविटीज के साथ जाने वाले हैं विच इंकलूद्स प्रभुदेवा, दिशा पार्टनी, शिल्पा शेत्थी, जैकलिन फिर्नांडिस, आयोश शर्मा, सुनिल ग्रोवर और अदर्स टोर की शुरुवात से एक दिल पहले उनका इंडिया में या राजस्थान में होना इंपॉसिबल है बट वी है कि सल्मान की बहने अल्वीरा और अर्पता जो केट्रीना के बहुत करीब है इस शादी को अटेंट करेंगी रिपोर्ट्स ऑल्सो से कि सल्मान विकी और केट्रीना के लिए एक खास पाटी भी ऑगनाईज करेंगे once they are back in Mumbai and he returns from the tour in Riyadh Meanwhile हमारे सोसेस बता रहे हैं कि विकी और केट्रीना की alleged शादी की तैयारिया जोरो शोरो से चल रही है ये शादी रिपोर्टिद्ली सिक्सेल्सिस फोर्ट बर्वारा में होगी जो रंधंबोर के पास सवाई माधोपूर में है सुनने में आ रहा है कि काट्रीना और विकी ने अपनी शादी को ग्रैंड बनाने के लिए कोई कसर नहीं ठोड़ी है इन फाक्ट विकी और काट्रीना दोनो इस होटल के सबसे महंगे स्वीट में रहने वाले है जिसका पर-night cost reportedly साथ लाग रुपे है विकी विल सब्सक्राइब बनान सिंग स्वीट और काट्रीना रहेंगी रानी पद्मावती स्वीट में दोनों ही बहुत लग्शूरियो स्वीट है विच वेशान पूल और विच रुपे है विच विच वेशादी से पहले साथ कारीक को रिपोर्ट ली संगीत होगा जिसके बाद महंदी की सेरिमनी होगी बिफोर दे ग्रांड वेडिंग अन दे 9th देसेंबर हमारे पास अभी तक कोई कॉंडिनेशन नहीं है बट हेर्ज होपिंग की ये रूमर सच हो और विच गजल भी मिस्टर एंग मिस्स कौशल बन जाए